जो हकिकत को जानते हैं वो खुदा को पहचानते हैं हकिकत खुदा है हकिकत मसी है हकिकत पर चलना सही जिन्दगी है हकिकत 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 क्या है अजीज नाजरीन एक बार फिर से आपका खादम एनुलहवीब आपके खिदमत में आपका अपना प्रोग्राम हाकिकत लेकर हाजर हो रहा है अजीजों किताब मुकद्स के बारे में हम आपको बताते हैं हमारा प्रोग्राम इसी लिए बनाया गया है ताकि आपको किताब मुकद्स की कुछ खास बाते बताई जाएं अक्सर होता है हमारी जो जिन्दगी है बड़ी मस्रूफ हो चुकी है और हमको अक्सर वक्त नहीं मिलता है कि हम किताब मुकद्स का मुताला करें लेकिन ये प्रोग्राम जो है इस तरह से बनाया गया है इसे दिल्चस्प भी बनाया गया है इसमें कुछ गहरी बाते बताई गये हैं और जो मश्किल बते हैं उनको हमने आसान किया है जी हां आसान किया गए क्योंके खज़ा की तरफ से ये बात त creepy गई थी किताब मुक्द्दस इन्सानों के लिए लिए गई हर इनसान केलिए चाहे आप पड़े लिखे हो चाहे आप पने तलिम कि आप पहुँचे यानि उस मन्जिल तक जाने का जो खुदा ने आपके लिए मुकर्र की है तो अजीज़ों आज हम देखते हैं कि किताब मुकद्स किस तरह से हमारे लिए एक नकशा है और इस नकशे की हमारे लिए क्यूं जरूरत है और इस नकशे के जरीए हम कहां तक पह तो अजीज़ों मेरा पहला सवाल है जनाब मनसूर बेग साहब आपसे जी जनाब तो सवाल कुछ इस तरह से है कि बाइबिल के मताबिक तमाम अध्रिव जो इनसान है बनी आदम है वो क्या करेगा एलूल भाई इस सवाल के दो पहलू है आपने जो सवाल किया है ये तक्ते अदालत से पहले और एक है तक्ते अदालत के बाग या दूसरे माइनों में कह दीजे एक मौत से पहले और एक मौत के बाद जे मौत से पहले तो हम जो कुछ हाज हम देख रहे हैं कर रहे हैं वो करते आ रहे हैं सब को मालूम है जे जे अब सवाल पैदा ये होता है जो खुविया बात है जो अभी तक सामने नहीं आई वो है तखते अदालत के बाद या मरने के बाद हम क्या करेंगे मरने के बाद पहली चीज है जो हमें मुकाश्वा फीस्वा बाप और उसके ग्यारा से पढ़ाओं फिर मैंने एक बड़ा सफेद तक्त और उसको जो उस पर बैठा हुआ था देखा जिसके सामने से जमीन और आसमान बाग गए जे जे और उन्हें कहीं जगा ना मिली फिर मैं ने उन किताबों में लिखा हुआ था उनके आमाल के मुताबिक उनका फैसला या इनसाफ किया गया ये हर इनसान के लिए जरूरी है तक्ते अदालत होगी इसमें फैसला होगा किताबों के मुताबिक जो किताबे लिखी हुई खुदामन के पास है उनके मुताबिक उनका इ हाव दो ही जगे हैं 고양 library जन्न दो जबार और आखिर में मौत अलब में अरवाबी दोजग में डाल दिये जाएंगे जे पहली बात अब इसके ब SM जो लोग जन्नद में आएंगे दोजग में जाएंगे वो खुदावंद का खेमा इनसानों के दर्मियान है वो उनके साथ सकूनत करेगा यानि के हम खुदावंद के साथ अब्दियत में रहेंगे खुदावंद के साथ जी जी किसी इनसान के साथ नहीं आज तक कभी किसी किताब ने ये बात हमसे नहीं कहिए जी कि इनसान अपने माब ना नाला रहेगा ना दर्द यह सब चीज़े जाती रहेंगे यानि हम खुशी खुरमी में हमेशा अपने माबूद अपने खुदावंद जिन्दा खुदा की इबादत करेंगे उसके हमदो सिताइश करेंगे बहुत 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 खुबसूरती से आपने बयान किया और किताब मुकद्दस जब हमें बताती है कि उसके नक्षे में इनसान के लिए ये चीज़ भी मुहिया है नहीं तो बहुत से लोग जी आप कुछ फर्माएं उसी बात ये है कि जैसा कि आपने फरमाया कि ये वो खुदावंद है जो हमारी इनसानों की रसाई से मावरा नहीं है दूर नहीं है बलकि उस तक हमारी रसाई है और वो हमारा शक्सी खुदा है हम जाती दिश्टा उसके साथ ताइम कर सकते हैं इसलिए आखर में कहा गए उन्होंने फरमाया कि हम उसके हुदूरी में रहेंगे जे और इसलिए तो खुदा ने इनसान को बनाया था हज़रत आदम और बीबी हुआ हमेशे खुदा की मौजूदगी में खुदा की बारगाह में रहा करते थे मेरा अगला सवाल आपसे जनाब रफिक साहब किताब मुकद्स को लेकर अकसर ये सवालात आते हैं सामने और सबसे बड़ा जो सवाल है उन सवालात में से वो ये है कि बाइबल क्या है दो पुराना एहद नामा नया एहद नामा आप और हम जानते हैं कि पुराना जो एहद नामा है उसमें तुराइच शरीफ है जबूर शरीफ है नब्यों के सहीफ है और जो नए एहद नामा है उसके अंदर आपको इंजील शरीफ मिलती है और रसूलों के अमाल और रसूलों के लिखे वे खतूत है जी तो अब ये बता आने वाले जमाने की पेश गोई है बिल्कुल इस तरह मान लीजे मैं एक बहुत बड़ी बिल्डिंग बनाने जा रहा हूं और उसका नक्षा मेरे पास में जी और जब मैंने आपको इंजीनियर हायर कि और आपने हमको नक्षा बना के दिया तो आप मुझको बताते हैं यह आ पुराना नियम है और पुराना एहदनामा है और जब बना करके पेश कर दिया तो यह नया एहदनामा है जैसे मकाशिफा में खुदा के कलाम में लिखा है वो बर्रा जो बिना आलम के पेशतर जबा हुआ है यह वो बर्रा यह एक मसधा खुदा ने बनाया और जब हम देख में तक्सीम किया गया ताकि आप खुदा के मनसुबों को उसके वकू में आते वे देख सकें जी जी और इसलिए इन दो को रखा गया जैसे ट्रेन है अगर एक पट्री पे चलाई जाए तो चलेगी नहीं जी पर ये दो पट्रियों पे इसलिए रखी गई ये ताकि आप करटती है जैसे जब मत्रे London की इंजील पढड़ते हैं तो वहां पर लिकाए कि हजड़त यही आते और खुदा के क्लाम की मनादी करते हैं और तब तीसरी आयत में लिखा है ये वही कलाम है जो हज़रत यशया के मारफत कहा गया था कि वियामांग में एक पकारने वाले की आवाज आती है कि खुदावंद की राह तयार करो तो अगर ये नया अधनामा नहीं होता तो जो वहां बात कही गई है ये हमको कभी में आए कि वाकिए ये खुदा का कलाम है कोई बैठा हुआ लोगों के लिए कुछ बना रहा है और वो ऐसा सोचा था उसने और ऐसा हुआ है फिर ये इस पुरी दुनिया को नया एधनामा और पुराना एधनामा दो हिस्से में तकसीम करता है जिसको हम कहते हैं हज़रत मसी से पहले और हज़रत मसी के बाद फिर अगली बात ये एक तद्रीजी जिलहाम है जब आप पुराना नयम पढ़ते हैं या पुराना एधनामा पढ़ते हैं तो और पर ओधनामा आ ख कर दो अथा उल्दा क्यों आप आधनामा दो पर पर admiraB आधनामे में आते हैं तो यहां को ले के आना चाहरा था ताकि इनसान की तबियत में तब्दीली आए बेहतर हो जाए तो ये वो किताब है जो हमारी जिन्दगी में बेहतरी को ले करके आती है हमको एक बेहतर कल के लिए ले करके जा रही है या इनसान जो है इवाल्व हो रहा है अंग्रेजी में जिसे कहा ज उच्ट वे से जवाब दिया कि पुराने एहद नामे में भेर अपने चर्वाहे के गुनाह के लिए मर जाती थी और नए एहद नामे में चर्वाहे ने अपने भेरों की जान को बचाने के लिए अपनी जानुगा कितनी खुबसूरती से आपने ये नजीर को पेश किया या खैर अश्रफ साहब मेरा अगला सवाल आप से है और वो इस तरह से है कि यहूदी जो है वो किसकी पैरवी करते हैं और जो मसीही हैं वो किसकी पैरवी करते हैं अब यह हमने देखा कि यहाँ पर एक बटवारा सा हो पराना एहदनामा नहीं रगते नहीं गया यहूदी जो हैं वो इमान नहीं रखते नहाई तॉरगओ जब कि हमने देखा कि जो पराना एहदनामा है और नहाई नहाई ओklाना से इसके बावजूद राज आशकारा हो गए नई एहध में किस दो आपके पहले सवाल का पहले ज जवाब ये है कि ये जो बनी इस्राइल येहोद है वो मानते हैं अगर उन से पूछा जाए कि आप किसको मानते है वो सबसे पहले जिकिर करें फरमायेंगे حضرت موسیٰ का वो कहेंगे हमारा حضرت موسیٰ हमारा नभी है और अगर उन से पूछा जाए कि आफ़ की मुकदस किताब कौन से है तो एक दम वो तनक का जिकर करेंगे वो कहेंगे तनक है जिसको वो भी और हम भी तावरायत शेरीफ कहते है अब तनक से क्या मुराद है तनक का मतलब है पहले तावराद नभी और आखर में खातिबी जो जुनोंने तारीख तहरीर की अच्छा अब उसको वो तावराद भी आम लोग और वो भी कहते हैं लेकिन अगर मुसीहों से पूछा जाए कि आप किसमें एकिन करते हैं तो मुसीही दोनों जैसा है उन्होंने फरमाया दोनों किताबों को यानि कितावराद शेरीफ जुबूरी शेरीफ दोनों आखर किस सरागों पर उसको भी उन सब लिवियों को मांते हैं उन सब तालीमात को मांते हैं लेकिन आखर में जिन की तरफ वो इशारा करते है ये पराना अहलना मयतावराइच करी वो खुदावन यसुम मसी है और हम ये मानते हैं कि वो मौओदा मसी है जिसका वादा देया गया है कि वो हमारे गुनाहों के नजात के लिए आएगा और जो उस पर इमाल आएगा वो किया जनाब अश्रफ साहब बहुत अच्छा लगा और अब हमारे अजीज जो हैं वो समझ गए होंगे किस तरह से खुदा ने या इनसान ने आप जो भी कहें इस किताब मुकदस को दो हिस्सों में बाटा है मगर मेरे ख्याल में ये एक खुदा की तरफ से है क्योंके इनसा को खुदा ने अकल दी है और खुदा के जरीए इनसान जो है ये समझ पाता है कि हमें क्या करना चाहिए अब एक छोड़ा सा ब्रेक लेंगे उसके बाद हम आएंगे और आपको कुछ और खास बाते बताएंगे किताब मुकदस की हवाले से बस हम गए और आएं एककता हौर भी विन जो मेंगे घंगे आएंगे अठीज के साथ धे अऊना इंडरा लेक्र साथ का क्वर ने अशचावरों स्रेयर र सबस्राइम आएंगे आएंगे और किस सवचो स मोइंगे के य। अ करो अजिए टूँ ऊफ шाथ आहिंगे लात टना उई इस पूष तरफ इस जो हैं और अजीज नाजरीन जैसा कि हमने कहा था हम गए और वापस आए और मेरा अगला सवाल है जनाब असगर साब आप से असगर साब पुराने है नामे में हमने देखा है कि जंगे की गई थी और खुदा ने कोई रोप ठोप नहीं की थी उसमें लेकिन जो नए अहद नामा है वहाँ पर मसी ने यहां तक कह दिया कि जो शक्स तलवार के बल पे जीता है वो तलवार से ही मारा जाएगा यानि कि उन्होंने शिद्दत से इस बात को माना किया था कि तुम किसी पर हाथ नहीं उठाओगे ऐसा क्यों है दोनों में इतना फर्क क्यों आता है जी जनाब और इसको जब हम पूरे बाइविल को मुताला करते हैं इस मौज़ू के उपर तो चार बाते हमें नजर आती है नमबर एक जब आप पैदाइस में पढ़ेंगे बाब एक और दो में जब तक गुनाह सरजद नहीं हुआ था तब तक कोई जंग नहीं थी महाँ प घड़ता गया है और खासर से आप पढ़ेंगा अगर एहबार के किताब तो एहबार के किताब 18 का 6 से लेकि और 26 तक ऐसे 24 किसम के गुनाह है मैं कुछ पढ़के सुना देता हूं आपको खुदावन कहता है एहबार के किताब 18 के 6 में कि तुम कोई अपने किसी करीबी रिश तो तुम उनकी सी काम ना करना और जैसे कि लोग मिस्र में करते हैं उनकी सी काम ना करना फिर देखी आयत 15 में लिखा है कि तू अपने बहु के बदन को बेपरदा ना करना क्यूंकि उतरी बेटी की बहु है फिर तू किसी और औरत को या उसकी बेटी से शादी ना करना या ब लब्बस थे जी और खुदा कहता है कि इनके इसी गुनाहों के वज़े से मैं इनको मुल्क से निकालने पर हूँ तो हम देखते हैं कि दूसरा जो जंग का यहां पर एक वज़े है खासर से जो साथ कौमें हैं उन साथ कौमों के गुनाहों का जिक्र है यहां पर और इस है कि अब तू अपने दुस्मनों से महबत कर लेकिन मुकासिफा में जब पढ़ेंगे तो बाब बीस और एकिस में है कि शैतान जो तमाम गुनाहों का जड़ है उसको जहन्नम में डाला जाएगा और जंगे खतम हो जाएंगी हमेशा के लिए अब इस चार बातों को समझने वो बिल्कुल देगा लेकिन खुदा ने कहा था एहबार 19 का 17 में कि तू अपने किसी भी भाई से अपने दिल में नफरत मत करना तो यहस किसी ने गलत किया है तो सजा मिलेगा लेकिन उसके लिए दिल में बग्ज कीना नफरत मत रखना नमबर दो हम देखते हैं कि ये तमा तो आपके लिए दवाई प्रिस्क्राइब करता है आपको यह करना है तो खुदा ने नहीं कहा कि वो तुमको भी करना है नहीं जस यह दर्ज है उनके गुना के वाज़े से यह जंगे हुई है यह यह तालीम नहीं है कि तुम भी यही करो जी नमबर चार जब हम देखते हैं तो खुदा क्योंकि पाक है और वो लोगों को पहले बचाना चाहता है तो जब आप पढ़ेंगे पैदाई से नितौरित के कताब बाप 14 का 14 सलीका 18 में तो खुदा ने मिलकी सिद्दीक एक काहि थे उनको भेजा और लगबग 400 साल का मौका दिया इन साथ को मौको गुनाहों से तौबा करने के लिए लेकिन इन्हों ने तौबा किया क्या बिलकल नेकाई अगर आप गुनाह करें और तौबा ना करें तो बताएए खुदा आपके साथ क्या करेगा बेशक सजा तो देग यहवा खुदा ने इजिप्ट में क्या काम किया है हमने सुना है कि लाल समुधर को कैसे उसने बाठ दिया है और हमको मालूम है कि बेशक यह देश तुमको देगा इसलिए सबका दिल डर से पानी-पानी हो गया है और इसलिए कहती है कि जब तुम जंग कर रहे हो तो मेरे तो देखिए उसने गुनाओं से तौबा किया, खुदा ने उसको बचाया कि नहीं, बिलकुल बचाया, यहोश्वा 9 से लेके गैरा में एक और कौम का नाम है, जिसका नाम है हिवाइट्स, और हिवाइट्स लोगों को पता चल जाता है, यहोवा खुदा ने यह मुल्क इनको दिया है, तो वो आते हैं बहाना बना के रोटी लेके, पुराना में लेके, और कहते हैं कि हमने सुना है, यहोवा कैसे कैसे काम करता है, और तुम हमारे गुनाओं को माफ कर दो, और लिखा है कि यहोश्वा उसको माफ करते हैं, तो देखिए जिनों ने तौबा किया है, य मतलब एलान करने के बावजूद खुदा उनको बचाता है लेकिन जो तौबा नहीं करेंगे तो बिलकुल खुदा उनको मारेगा है नो उनको खुदा करेगा नमबर साथ जब हम देखते हैं तो पहला सामुएल पंद्रे का एक सेले के तीन में लिखा है कि जा और आमालेक के कौम के लोगों को मार ये हजरत सौल को खुदा हुकम देता है यहां तक की बच्चों को भी लेकिन सवाल ये है कि खुदा क्यों ऐसा हुकम देता है इसका रीजन मिलेगा खुरूस का किताब 17-18-14 में कि जब ये बनी इसराइल एजिप्ट से कनान के तरफ आ रही थी तो आ हमें मालूम है कि ये सचा खुदा है और खुदा उसको बचाता है लेकिन ये कि ये कौम है जो आ कि उससे लड़ता है अब बताईए खुदा क्या करेगा इसलिए खुरूच 17-19 ये बात शायद यरिहो मुल शेहर की है नहीं जब यहोडर पे जब लोग आने वाले थे अमाल हाई कर रहे हैं अपने हाथों को उठाए हुए हैं ये वहाँ वाला भी हाँ मतलब ये 17 सेम चाप्टर में लिखा हुआ है तो हम देखते हैं वो उसके बाद दूआ करना सुरू करते हैं उसके बाद उसी टाइम में खुदा कहता है कि इनके नाम को मुंदर्ज कर कि मैं इनक करेंगे तो खुदा क्या करेंगा आपको सजा तो देगा क्योंकि आप तौबा कर नहीं रहे हैं अब इसके अलावा जो हम देखते हैं तो ड्यू ट्रानमी 25 का 17 सली के 19 में खुदा कहता है कि याद कर जब तू इस्तिस्ना की किताब में और ये लोग तुम्हारी जो कमजोर थे जो लाचार थे जो पीछे थे उन पे इन्होंने हमला किया तो खुदा इनसाफ परस्त है और अगर आप ऐसा करेंगे तो खुदा सजा देगा और लास्ट में कहना चाहता हूं कि देखिए ये जंग ये पांच के तालिस से आर तालिस में तुम से कहा गया था दुस्मनों से दुस्मनी अपनों से महबबत करो लेकिन मैं कहता हूं अपनों से महबबत करो उनको माफ करो जे तो हम देखते हैं और उनके लिए दूआ करो जी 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 तो अगर ये आठ reason आप जान जाएंगे है ना तो ये आपका जहन से ये सवाल बहुत बहुत शुक्रे आपका और यकीन है हमारे जितने भी नाजरीने वो समझ गए होंगे कि फर्क क्या है इसके बीच में अब मेरा अगला सवाल है जनाब मनसूर साब आपसे के पुराने एहद नामे में खुदा लगातार अपने नबियों से बात करता आया है उनके जरीए लोगों तक पैगाम पहुचाता आया लेकि नए एहद नामे में हम देखते हैं कि सिर्फ तीन बार हम खुदा की आवास सुनते हैं और बाकी तीन बार तो खुदा की आवास सुनी लेकिन खुदावन ने जो लोगों से बात की नए एहद नामे में वो कैई तरीके से की मैं यहां तकरीमन च्छे तरीके बताना चाहूँ है नमबर एक अपने कलाम के जरीए से कलाम यानी बाइबल बाइबल दस दूसरा तिमोथियूस तीन सोला लुगर रसूल की इंजील उसका तैईस और पच्चीस दूसरा अपने बेटे ईशु मसी के जरीए से हमसे बात की यहुनना दस सत्रा और इबरानियों एक का एक से दो तीसरा कुद्रत उसकी कुद्रत और क्लकत के जरीए, क्रियेशन के जरीए से भी हमसे बाचीत करता है, जै हजरत दाउत केते हैं कि जब मैं रात को चार पाई पर लेटता और आस्मान की तरह देखता हूं, तेरी दस्तकारी को देख करके, तेरी बाते यादारी, जैज भी तो इसके लिए हम देखते हैं, कुद तीन और सत्रा आयत जे और एक जो सबसे बड़ी चीज है पाक रूप के जरीए से बात करता है इसके हवाला जाते हैं यहुना चौदा का सत्रा पहला पुरंथियो तीन सोला जे और सबसे आखरी जो चीज है वो है दूआ जब हम दूआ में ठहरते हैं तो खुदा दूआ के ज जरीए से भी हमसे बातचीज करता है जी शुक्रिया बहुत बहुत शुक्रिया यानि कि ये चे तरीक चार इसके जरीए खुदा जो है नहे हधिनामे में बात करता है हम लोगों से अब मेरा आखरी सवाल आज का आपसे है जनाब रफीच साहब के आज के दोर में बाइبل का पैगाम क्या है पुरे बाइबल का आल्मी पैगाम खुदा की महबबत है उन्से मिलने आया करता था उनके साथ में रिफाकत रखता था और जब वो गुना से निकल गए गुना से उस जगे से निकल गए तो खुदा ने पूरी कोशिश करी कि फिर से वो रिफाकत वापस आ जाए और इसके लिए उन्हों अपने बेटे को इस जहां में भेजा और खुदा कलाम में लिखा खुदा ने जहां से महबत करे अपना एकलता बेटा बेटा बख्ष दिया ताकि जो कोई उस पर इमान और वो उसके लोग होंगे और खुदा आप उनके साथ रहेगा और उनका खुदा होगा और वो उनकी आखों से सब आसू पोच्छ डालेगा उसके बाद ना मौत रहेगी ना मातम रहेगा ना अहुनाला ना दर्द पहली चीज़ें जाती रही और तब लिखा हो जो तक पर चाता है आपके साथ रहना चाता है आपके साथ रिफाकत रखना चाता है और आपके सारे आस्मों को पोच्छ डालना चाता है क्यों कि वो आप से महबत कर चीज़ें अजीज़ें ये तो बहुत जबद्द बात हुई पुराना एहत नामा हमारे लिए बहुत जरूरी था क् कहते हैं दा कि एक बुनियाद ढली जा रही थी आने वाले जमाने की जिसमें आज आज आप और हम ची रहे हों हमारे लिए बड़ी ही तो गुनागर करते तो शायद बखशाईश भी नहीं होती लेकिन आज खुदा हमें इस दोर में पैदा करके हम पर बहुत बड़ा फजल कर चुका है और ये किताब भी हम इसे ली दी गई है ताकि हम खुदा के फजल में जिये तो अजीजों अब हम आपसे इजाज़त चाहते हैं फिर मिलेंगे कुछ और खास बाते लेकर किताब मुकद्स के हवाले से तब तक के लिए जाज़त दीजे खुदा हाफिज खुदा हाफिज एजुकेशन has the power to break the cycle of poverty Sponsor a child, donate for a cause, invest in their future Sponsor a child, let their future smile You can make a difference हम तहे दिल से हकीकत प्रोग्राम के चाहने वालों का शुक्रियादा करना चाहते हैं यह आपकी दौाउं का सिला है और साथ ही आपके दिवे महबत भरे भेट, नजराने और हदियों से मुमकिन हुआ है कि हमारा प्रोग्राम इतने लंबे अर्से से यहाँ चलाया जा रहा है आप कहेंगे यह खुदा का करना है बेशक मगर साथ ही साथ खुदा ये भी तो फर्माता है कि उसके बंदे उसके काम में उसका हाथ बटाएं आप चाहें तो आप हमारे साथ इस मुबारक काम में शरीके कार बन सकते हैं आप पूछेंगे कैसे बस अपनी भेट, नजराने और हदिये आप इस दियेवे पते पर रवाना कर दें अगर आप इस बारे में और चानकारी चाहते हैं तो हमें इस पते पर खत लिखें पोस्ट बॉक्स नंबर 8028 नईडिली 110033 फिर आप से दुबारा रुबरू होंगे इसी वात तब तक के लिए शुक्रिया, खुदा हाफिज मसी है, हकेकत पर चलना सही जिंदगी है हकेकत, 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 हकेकत